नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with PN Lodha. साथियों, reet mains exam 2023 के लिए शिक्षण विधियों की टेस्ट सीरीज वापस शुरू की है। देखिए, शिक्षण विधियों का पेपर नंबर 5 है। पहले हमने काफ़ी दिनों पहले शिक्षण विधियों की टेस्ट सीरीज शुरू की थी, तो 4 टेस्ट हमने पढ़ लिए थे। देखिएगा, अब आपके 4-5 फरवरी को एग्ज़ाम है। लेवल 1 और लेवल 2 दोनों के लिए ये टेस्ट सीरीज बेहद ही उपयोगी है। साथियों, शुरू करेंगे आज के इस वीडियो को। पहला प्रश्न देखेंगे, लेवल 1 लेवल 2। लेवल 2 में कोई सा भी सब्जेक्ट हो, सभी के लिए बेहद उपयोगी। तो चलिए पहला प्रश्न देखेंगे। आपके प्रश्न नंबर 1 है, परियोजना विधि के जनक है हर्बर्ट है, किलपेट्रिक है, जॉन ड्यूवी है और फ्रोबेल है। तो साथियों, परियोजना विधि इंग्लिश में क्या कहा जाता है इस विधि को? प्रोजेक्ट मेथड के नाम से इस विधि को जाना जाता है। और इस विधि का जो निर्माण किया है किसके द्वारा किया गया है? तो किलपेट्रिक के द्वारा इस विधि का निर्माण किया गया है, जो कि साथियों जॉन ड्यूवी ने विचारधारा दी थी करके सीखने की। इस करके सीखने की विचारधारा पर ही ये विधि आधारित है। तो विकल्प नंबर 2 आपके पहले प्रश्न का सही आंसर है। प्रश्न संख्या 2 की ओर बढ़ते हैं साथियों। दूसरा प्रश्न देखेंगे तो आपके प्रश्न नंबर 2 है, मौन वाचन उपयोगी नहीं है। नाटक पठन में, निबंध पठन में, कविता पठन में और सभी में उपयोगी है। बताओ प्रश्न नंबर 2 में कौन सा विकल्प सही रहेगा। देखो, मौन वाचन की अगर हम बात करें साथियों, तो अगर नाटक और निबंध दोनों ही किसकी विधा है? ये ये दोनों ही गद्य की विधा है। और गद्य में आप मौन पठन कर सकते हो, लेकिन कविता पठन किसकी विधा है? पद्य की विधा है। और पद्य में मौन वाचन जो है ये वर्जित माना जाता है साथियों। तो फिर कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा दूसरे प्रश्न में? विकल्प नंबर 3 सही है, मौन वाचन कविता पठन में उपयोगी नहीं है। थर्ड विकल्प सही रहेगा दूसरे प्रश्न का। प्रश्न संख्या 3 की ओर बढ़ते हैं। देखिएगा, 1/3 माइनस मार्किंग है आपके इस टेस्ट सीरीज में, क्योंकि एग्जाम में भी आपके 1/3 माइनस मार्किंग रहेगी। तो प्रश्न 3 देखने से पहले आप सभी को बता दूं कि प्ले स्टोर पर study with PN Lodha application आ चुकी है। डाउनलोड नहीं की है study with PN Lodha application तो डाउनलोड जरूर करिएगा सर्च करके, या फिर कमेंट बॉक्स में भी मैंने लिंक दे दिए साथियों। कमेंट बॉक्स में जा कर के लिंक पर क्लिक करके आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। और एक और चीज़ साथियों, एप्लीकेशन पर 149 में लेवल 1 प्लस लेवल 2 के लिए टेस्ट सीरीज चलाई जा रही है, जो सभी सब्जेक्ट की है। मात्र एक सौ उनचास रुपये फीस रखी गई है साथियों एग्जाम तक। लेवल 1 में ऑल सब्जेक्ट, लेवल 2 में ऑल सब्जेक्ट। तो साथियों ये टेस्ट सीरीज एग्जाम तक आपको रेगुलर टेस्ट देखने को मिलेंगे। जैसे कल ही मैंने लेवल 1 के लिए भी 150 प्रश्नों का मैराथन टेस्ट डाला था एप्लीकेशन पर। लेवल 2 हिंदी सब्जेक्ट के लिए भी 150 प्रश्नों का टेस्ट डाला था।
अब दो से तीन दिनों बाद LEVEL 2 में जो साइंस मैथ्स वाले हैं उनके भी पूरे ही 150 प्रश्नों का टेस्ट आ जाएगा, तीन दिन मान के चलिए आप, ठीक है। तो आप बिल्कुल निश्चिंत होकर के TEST SERIES जरूर ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि फीस भी नाम मात्र की रखी गई है साथियों, नहीं तो 1100 से 1200 रुपये इस चीज़ की फीस आसानी से कोई भी ले रहे हैं, आप देख सकते हो इस चीज़ को, ऑल सब्जेक्ट साथियों, ठीक है। तो चलिए प्रश्न नंबर तीन को देख लेते हैं। एक छात्र किसी शब्द विशेष को उच्चारित करने में बार-बार त्रुटि करता है, ऐसी स्थिति में भाषा शिक्षक को निम्न में से किस प्रकार छात्र की मदद करनी चाहिए? देखिए, शुद्ध उच्चारण हेतु स्पीच थेरेपी, थेरेपी के लिए भेजना, व्यक्तिगत ध्यान देकर शुद्ध उच्चारण का अभ्यास कराना, अतिरिक्त कक्षाओं की व्यवस्था करना और इनमें से कोई भी नहीं। तो कोई नहीं वाला विकल्प तो आप हटा सकते हो, ठीक है। अब आपके सामने तीन विकल्प बच रहे हैं। छात्र के द्वारा क्या कर रहा है, विशेष शब्द को उच्चारित करने में, मतलब सभी शब्दों में नहीं, कुछ विशेष शब्दों को उच्चारित करने में क्या रहा है, त्रुटि कर रहा है, वो गलती कर रहा है। तो भाई अतिरिक्त कक्षाओं की व्यवस्था करना चाहिए, या व्यक्तिगत ध्यान देकर शुद्ध उच्चारण का अभ्यास कराना चाहिए, या शुद्ध उच्चारण हेतु स्पीच थेरेपी के लिए। तो भाई स्पीच थेरेपी के लिए तुरंत थोड़ी भेजेंगे, एक बार तो हम उसको अभ्यास कराएंगे, तो अतः विकल्प नंबर दो सही रहेगा, ठीक है। दूसरा विकल्प सही है। एक शिक्षक होने के नाते हम ये चीज़ सबसे पहले करेंगे साथियों कि अगर वो किसी शब्द विशेष को उच्चारण करने में त्रुटि कर रहा है तो हम उसको व्यक्तिगत रूप से अभ्यास करवाएंगे शुद्ध उच्चारण कराने का। सेकंड विकल्प सही रहेगा तीसरे प्रश्न में। प्रश्न नंबर चार की ओर बढ़ते हैं। चौथा प्रश्न देख लेते हैं आपके प्रश्न नंबर चार। प्राथमिक स्तर पर कविता शिक्षण की उपयुक्त प्रणाली है व्याख्या प्रणाली, तुलना प्रणाली, गीत और अभिनय प्रणाली और व्यास प्रणाली। देखो प्राथमिक स्तर पर बात की जा रही है कक्षा एक से पाँच तक, तो कविता शिक्षण की जो उपयुक्त प्रणाली मानी जाती है साथियों, व्याख्यान विधि उच्च स्तर पर थोड़ी बहुत उपयोगी हो सकती है, प्राथमिक स्तर पर बिल्कुल भी उपयोगी नहीं है। व्यास प्रणाली भी नहीं है साथियों, तुलना या गीत और अभिनय, तो भाई बच्चों का, जो बच्चों की रुचि होती है गीत और अभिनय प्रणाली में ज़्यादा होगी साथियों। बाल केंद्रित विधि है, तो विकल्प नंबर आपका तीन सही रहेगा प्रश्न संख्या चार में। प्रश्न संख्या पाँच की ओर बढ़ेंगे, चलिए पांचवा प्रश्न देखेंगे। भाषा शिक्षण की दृष्टि से बालक की प्रथम पाठशाला है माँ, परिवार, समाज और देश। तो भाई देखो बालक की प्रथम पाठशाला पूछा जा रहा है। अगर बालक का प्रथम गुरु अगर हम पूछे तो प्रथम गुरु तो माँ होती है, लेकिन साथ ही उसकी प्रथम पाठशाला क्या है, उसका परिवार। तो उसका परिवार वाला जो विकल्प है दूसरे में है, तो दूसरा ही विकल्प आपके प्रश्न संख्या पाँच का सही आंसर है। छठे प्रश्न की ओर बढ़ेंगे मित्रों, आपके प्रश्न नंबर छह में क्या पूछ रहा है देखिएगा। प्रश्न नंबर छह को, एक बालक जो हकलाता है उसे वाचन दक्षता में निपुण करने के लिए निम्न में से कौन सा वाचन अधिक उपयुक्त होगा? सामूहिक वाचन, मौन वाचन, एकल वाचन या आदर्श वाचन। देखो बालक हकला रहा है, ठीक है, बालक क्या कर रहा है, हकला रहा है, तो वाचन दक्षता में आपको निपुण कराना है, तो मौन वाचन से तो आप वाचन दक्षता में उसको बिल्कुल भी निपुण नहीं कर सकते।
एकल वाचन करवाओगे तो हकला रहा है तो लोग उसका मतलब जो छात्र अन्य वो भी उसका मजाक उड़ा सकते हैं, उसको शर्मिंदगी महसूस हो सकती है, वो और ज़्यादा मतलब उसमें सुधार नहीं हो पाएगा। आदर्श वाचन अध्यापक करता है तो फिर इसका सही आंसर कौन सा रहेगा? सामूहिक वाचन इसका बिल्कुल सही उत्तर है साथियों। उस बालक जो बालक हकला रहा है उसे यदि हमें वाचन दक्षता में निपुण करना है तो सामूहिक वाचन, सभी को एक साथ वाचन करवाएंगे जिसमें सभी के साथ वो ए, बोलने में जो उसकी हकलाने की प्रॉब्लम है वो दूर हो सकती है। विकल्प एक सही है साथियों छठे प्रश्न में। प्रश्न संख्या सात की ओर बढ़ेंगे। सातवां प्रश्न देख लेते हैं। देखो प्रश्न नंबर सात, विज्ञान शिक्षण की कौन सी विधि शिक्षक केंद्रित नहीं है? व्याख्यान विधि, व्याख्यान युक्त प्रदर्शन विधि, योजना विधि और इनमें से कोई नहीं। तो देखो यहाँ पर बात की जा रही है विज्ञान शिक्षण की। मैंने क्या कहा है, ऑल सब्जेक्ट के लिए ये टेस्ट सीरीज है TEACHING METHOD की, ऑल सब्जेक्ट के लिए टेस्ट सीरीज है साइकोलॉजी की, ऑल सब्जेक्ट के लिए टेस्ट सीरीज है आपके जीके की। जीके की जो क्लासेज है वो भी ऑल सब्जेक्ट मतलब LEVEL 1 और LEVEL 2 सभी के लिए साथियों। यहाँ पर सातवें प्रश्न में सही आंसर देखें तो जो शिक्षक केंद्रित नहीं है भाई, व्याख्यान विधि तो शिक्षक केंद्रित है क्योंकि शिक्षक को केंद्रित रख, रखा जाता है इस विधि में, शिक्षक ही एक्टिव रहता है। व्याख्यान युक्त प्रदर्शन तो प्रदर्शन भी शिक्षक ही करता है तो ये भी शिक्षक केंद्रित है। लेकिन साथियों ये जो योजना विधि तीसरे विकल्प पे दे रखी है ये शिक्षक केंद्रित नहीं है भाई। योजना विधि कैसी है? योजना विधि तो बालक केंद्रित है, मतलब बालक इसमें सक्रिय रहता है। तो विकल्प नंबर आपका तीन सातवें प्रश्न का सही आंसर है साथियों। प्रश्न संख्या आठ की ओर बढ़ते हैं। आठवां प्रश्न देख लेंगे, आपके प्रश्न नंबर आठ है, अन्वेषण विधि के प्रवर्तक है H C Morrison, Herbert Spencer, अरस्तु या हेनरी एडवर्ड आर्मस्ट्रॉन्ग। देखो अन्वेषण विधि जिसको साथियों हम खोज विधि के नाम से भी जाना जा, जानते हैं, ठीक है, खोज विधि भी आप इसको कहते हो, ह्यूरिस्टिक पद्धति भी इसको कहा जाता है साथियों। तो देखो अरस्तु ने ये विधि नहीं दी है, ना ही हर्बर्ट स्पेंसर ने, एच सी मॉरिसन या हेनरी एडवर्ड आर्मस्ट्रॉन्ग। आठवें प्रश्न का सही आंसर देख लेते हैं मित्रों। अन्वेषण विधि के जो प्रवर्तक या जनक है वो है Henry Edward Armstrong, H E Armstrong short में हम इसको इनको कहते हैं। विकल्प नंबर चार आपके प्रश्न संख्या आठ का बिल्कुल सही आंसर है। नौवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों। प्रश्न संख्या नौ, वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का प्रमुख दोष है व्यापकता का अभाव, विश्वसनीयता का अभाव, अभिव्यक्ति का अभाव और वैधता का अभाव। तो देखो जो ऑब्जेक्टिव टाइप के जो प्रश्न होते हैं मित्रों, ऑब्जेक्टिव, इसमें दोष पूछा गया है तो ये वेद तो होते हैं, वैधता का अभाव नहीं होता है इसमें। क्यों? क्योंकि वेद इसलिए होते हैं, वेद का मतलब जिस उद्देश्य के लिए प्रश्न पत्र बनाया गया है, तो वैधता और विश्वसनीयता तो इनमें सर्वाधिक पाई जाती है।
अब व्यापकता का अभाव भी इसमें नहीं होता है, क्योंकि संपूर्ण पाठ्यक्रम से, क्योंकि प्रश्न अधिक रहेंगे तो संपूर्ण पाठ्यक्रम से प्रश्न ले सकते हैं, तो ये तीनों चीजें इसमें नहीं होती है। लेकिन इसमें अभिव्यक्ति का अभाव होता है। क्यों होता है अभिव्यक्ति का अभाव? अभिव्यक्ति मतलब खुद के विचारों को व्यक्त करना। तो भाई बालक वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में खुद के विचारों को व्यक्त नहीं कर पाता है, निबंधात्मक प्रश्नों में खुद के विचारों को व्यक्त कर सकता है। अतः वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में अभिव्यक्ति का अभाव होता है। नौवें प्रश्न का तीसरा विकल्प आपके सही आंसर है। दसवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं साथियों, आपके प्रश्न नंबर दस देख लेते हैं। गणित सभ्यता एवं संस्कृति का दर्पण है, यह कथन किसका है? कांट का, होगबेन का, डाल्टन का और रोजर बेकन का। देखो गणित के संबंध में ये जो परिभाषा कही गई है कि गणित क्या है, सभ्यता एवं संस्कृति का दर्पण है। साथियों ये किसका द्वारा कहा गया है? तो संस्कृति एवं संस्कृ सभ्यता एवं संस्कृति का दर्पण, ये परिभाषा साथियों होगबेन ने दी है। किन्होंने दी है? होगबेन ने गणित की ये परिभाषा दी है। विकल्प नंबर दो आपके दसवें प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर है। चलिए ग्यारहवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों। ग्यारहवां प्रश्न, कर्मेंद्रियों व ज्ञानेंद्रियों की शिक्षा किस शिक्षण प्रणाली में दी जाती है? डाल्टन प्रणाली में, मोंटेसरी प्रणाली में, किंडरगार्टन प्रणाली में और प्रयोजन प्रणाली में। तो ज्ञानेंद्रियां और कर्मेंद्रियां दो शब्द अच्छी तरह से आपने सुन रखे होंगे साथियों। इनकी जो शिक्षा है कर्मेंद्रियों व ज्ञानेंद्रियों की, इनकी शिक्षा मोंटेसरी विधि में दी जाती है, जिसकी जनक कौन है? Madam Maria Montessori. Madam Maria Montessori इस विधि की जनक है, जिसमें साथियों इन्होंने किस पर बल दिया है? ज्ञानेंद्रियों और कर्मेंद्रियों पर। तो विकल्प नंबर दो आपके प्रश्न संख्या बारह का सही आंसर है। देखो आपके पास पूरे चार महीने नहीं बच रहे हैं, क्योंकि चार पाँच फरवरी को आपके एग्जाम है Reet mains का साथियों। अब सैंतालीस हजार पदों की ये भर्ती है, मैं आपसे अभी बोल रहा हूँ कि ये सबसे बेस्ट चांस है आपके लिए, इससे बड़ा चांस कभी भी आपको नहीं मिलेगा साथियों। तो यूं मान लीजिए आपके पास एक सौ पंद्रह दिन जो ये बच रहे हैं, इन एक सौ पंद्रह दिन में से पंद्रह दिन हटा दीजिए आप, क्योंकि पंद्रह दिन कहीं ना कहीं आप खराब कर दोगे। लास्ट के पाँच दिन हटा दो और दस दिन बीच में बिगाड़ दोगे हंड्रेड परसेंट। जैसे दीपावली आ रही है और भी त्यौहार आएंगे, छुट्टियाँ आएंगी, और इन चीज़ों में मैं कह रहा हूँ तो आपके पास सौ दिन बच रहे हैं। सौ दिन में सर्वश्रेष्ठ तैयारी अगर आप करते हो, सिलेक्शन ले लेते हो, तो इससे बड़ा और आपके पास कोई चांस नहीं है, क्योंकि इसके बाद तो भर्ती आने में कम से कम तीन साल तो लगेंगे, और भर्ती कम ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह हज़ार की आएगी, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह या बीस हज़ार की भर्ती निकलेगी। ज़्यादा बड़ी भर्ती, इतनी बड़ी भर्ती तो निकलेगी नहीं, बीस की जगह पच्चीस मान लो, लेकिन ये सैंतालीस हज़ार जो पद है ना, ये पद अब नहीं आने वाले इतने ज़्यादा पद। तो अच्छी तरह से तैयारी कीजिएगा और पूरी मेहनत के साथ साथ, क्योंकि एक दिन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तेरहवां प्रश्न देख लेंगे आपके प्रश्न नंबर तेरह, हर्बर्ट की पंचपदी का पद नहीं है। बारहवां प्रश्न किया कि नहीं किया हमने?
ठीक है, कर लिया ना, बारहवां तो मॉन्टेसरी विधि इसका सही आंसर है। ठीक है, प्रश्न संख्या तेरह की ओर बढ़ते हैं। तेरहवां प्रश्न है, हर्बर्ट की पंचपदी का पद नहीं है, प्रस्तावना, प्रस्तुतिकरण, तुलना और पुनरावृत्ति। तो हर्बर्ट की जो पंचपदी है इसमें जिस पद का प्रयोग नहीं किया जाता है वो आपको तेरहवें प्रश्न में बताना है। साथियों जो हर्बर्ट की पंचपदी है इसमें प्रस्तावना की जाती है और प्रस्तुतिकरण भी किया जाता है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है हमें। अब तुलना और पुनरावृत्ति में आपको देखना है कि भाई तुलना और पुनरावृत्ति इनमें से कौन सा आंसर सही रहेगा। तो साथियों तुलना भी इसमें आप कर लेते हो लेकिन पुनरावृत्ति इसमें नहीं की जाती है। तो तेरहवें प्रश्न में आपके चौथा विकल्प सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न संख्या चौदह की ओर। चौदहवां प्रश्न देख लेते हैं। आपके प्रश्न संख्या चौदह में क्या पूछ रहा है। देखो इस वीडियो के बाद में आपके साढ़ा नौ बजे के लगभग साथियों, साढ़ा नौ या दस बजे के लगभग राजस्थान का इतिहास एवं कला संस्कृति की क्लास नंबर तेईस भी अपलोड कर दी जाएगी यूट्यूब चैनल पर ही, तो उसको भी जरूर अटेंड करिएगा। देखिए चौदहवां प्रश्न है, खेल विधि के प्रवर्तक है ऑगस्टस फ्रेडरिक फ्रोबेल है, मैडम मारिया मॉन्टेसरी है, हेनरी कोल्डवेल कुक है या कुमारी हेलन पार्कहर्स्ट है। तो साथियों खेल विधि इनमें से किसके द्वारा दी गई है ये आपको बताना है। देखो किंडरगार्टन विधि दी है फ्रोबेल ने, मॉन्टेसरी विधि दी है मैडम मारिया मॉन्टेसरी ने, और खेल विधि दी है साथियों किन्होंने, हेनरी कोल्डवेल कुक के द्वारा ही खेल विधि का निर्माण या प्रतिपादन किया गया है। अतः खेल विधि के जनक भी कौन है, हेनरी कोल्डवेल कुक ही खेल विधि के जनक है। तो चलिए पंद्रहवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चौदहवें प्रश्न में आपके थर्ड विकल्प बिल्कुल सही आंसर है साथियों। ठीक है, क्लियर है सभी के? कहीं कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, और एप्लीकेशन डाउनलोड करने का जो लिंक है वो मैंने कमेंट बॉक्स में भी दे दिया है, तो वहां से भी कर सकते हो। 149 का जो कोर्स है वो लेना है साथियों टेस्ट सीरीज के लिए, ठीक है ना। और एक कोर्स है 75 का जो पीडीएफ है, जो भी चीज़ें यहाँ पढ़ रहे हो तो इन सभी की पीडीएफ आपको वहाँ पर मिल जाएगी। तो चलिए पंद्रहवां प्रश्न देखेंगे। तो देखो पंद्रहवां प्रश्न देख लेते हैं। आपके प्रश्न संख्या पंद्रह है, वाचन की कौन सी विधि संकोची छात्रों के लिए उपयोगी है? वैयक्तिक वाचन, मौन वाचन, समवेत वाचन और आदर्श वाचन। तो देखो जो वाचन की विधि संकोची छात्रों के लिए उपयोगी है वो आपको प्रश्न संख्या पंद्रह में बताना है। भाई कोई भी छात्र अगर संकोची है, बोलने में उसको संकोच है, शर्म आती है या फिर झिझकता है, डर लगता है, तो ऐसी स्थिति में आप मौन वाचन कराओगे तो उससे डर दूर होगा ही नहीं, क्योंकि मन ही मन में पड़ेगा तो फिर उससे डर कैसे दूर होगा। आदर्श वाचन अध्यापक करेगा, वैयक्तिक वाचन कराओगे तो भी फिर इस समस्या को और बढ़ावा मिलेगा, ये समस्या कम नहीं होगी। तो ऐसी स्थिति में साथियों जो समवेत वाचन होता है, सामूहिक वाचन जो होता है, ये संकोची छात्रों के लिए बेहद उपयोगी माना जाता है। पंद्रहवें प्रश्न में आपके थर्ड जो विकल्प है यही आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलिए सोलहवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। आपके प्रश्न संख्या सोलह को देख लेते हैं। सोलहवां प्रश्न क्या पूछ रहा है देखिएगा, शब्द भंडार में वृद्धि करने के लिए उत्तम है उपन्यास शिक्षण, नाटक शिक्षण, गद्य शिक्षण और पद्य शिक्षण। देखो आपको क्या करना है, शब्द भंडार में वृद्धि करना है मित्रों। अब शब्द भंडार में यदि आपको वृद्धि करना है तो ऐसी स्थिति में आप देखो पद्य शिक्षण से, पद्य शिक्षण में तो जैसे कविताएं हैं, छंद है, दोहे हैं, ये चीज़ें आती है, इससे शब्द भंडार में वृद्धि नहीं होती है। उपन्यास और नाटक शिक्षण दोनों ही किसके अंतर्गत आ जाते हैं, गद्य शिक्षण के अंतर्गत आ जाते हैं। तो फिर इसका सही आंसर भी क्या रहेगा साथियों, गद्य शिक्षण ही इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर रहेगा। शब्द भंडार में वृद्धि करने के लिए जो उत्तम है वो है कौन सी, कौन सा शिक्षण, गद्य शिक्षण, जिसमें उपन्यास भी आ जाता है, नाटक भी आ जाता है, कहानी भी आ जाती है, निबंध भी आ जाते हैं, एकांकी भी आ जाती है। तो ये सारी चीज़ें गद्य में आ जाती है। थर्ड विकल्प सोलहवें प्रश्न का सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न संख्या सत्रह की ओर। सत्रहवां प्रश्न देखेंगे। प्रश्न संख्या सत्रह क्या पूछ रहा है, उपचारात्मक शिक्षण की सफलता निर्भर करती है उपचारात्मक शिक्षण की सामग्री पर, उपचारात्मक नियमों पर, समय व अवधि पर, या फिर समस्याओं के कारणों की सही पहचान पर। कई बार इस प्रश्न को पिछली रीट एग्जाम में दो तीन बार पूछ लिया गया है साथियों। तो प्रश्न बेहद ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपसे ये प्रश्न वापस पूछ सकता है जो आपके 3rd ग्रेड का mains exam होगा, जिसमें शिक्षण विद्या सभी का आनी है, चाहे आप लेवल एक से हो या LEVEL 2 से हो। और ये कुछ टॉपिक है, जैसे मूल्यांकन का टॉपिक है, उपचारात्मक निदानात्मक शिक्षण है, जो वस्तुनिष्ठ जो वस्तुनिष्ठ परीक्षण है, निबंधात्मक परीक्षण है, इनके गुण दोष है, मूल्यांकन के कौन कौन सी विशेषताएं हैं, मतलब ये ऐसे कॉमन टॉपिक जो हर जगह पूछे जाएंगे साथियों, तो इनको आपको सभी को करना है। उपचारात्मक शिक्षण की जो सफलता है, भाई उपचारात्मक शिक्षण कब किया जाता है, छात्रों की कमियों को जानने के बाद में उन कमियों को दूर करने के लिए किया जाता है उपचारात्मक शिक्षण। तो यहाँ पर हम कमियों को दूर करने के बाद में उसको, सॉरी, कमियों को जानने के बाद में उसको दूर करेंगे। तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो है समस्याओं के कारणों की सही पहचान करना। क्योंकि आपने चाहे अच्छी शिक्षण सामग्री की व्यवस्था कर ली, अच्छे नियम बना ले, बना लिए, अच्छा समय दिया, अवधि अच्छी रखी, लेकिन आपने साथियों जो कमियां हैं उनको अच्छी तरह से नहीं जाना और कमियों को, मूल चीज़ों को तो आपने जाना ही नहीं, तो फिर उसको आप दूर कैसे करोगे। तो इसलिए विकल्प नंबर चार आपके प्रश्न संख्या सत्रह का सही आंसर होगा। समस्याओं के कारणों की सही पहचान पर ही उपचारात्मक शिक्षण की सफलता निर्भर करती है। फोर्थ विकल्प आपके सत्रहवें प्रश्न का सही आंसर है। बढ़ेंगे साथियों प्रश्न संख्या अट्ठारह की ओर। अठारहवां प्रश्न देख लेंगे, आपके प्रश्न संख्या अट्ठारह क्या पूछ रहा है। देखो अठारहवें प्रश्न को, अनुसंधान विधि का प्रयोग होता है, प्राथमिक स्तर पर होता है, उच्च स्तर पर होता है, सभी स्तरों पर हो सकता है या इनमें से कोई नहीं। मैंने आपको कई बार बता दिया कि कोई नहीं वाला विकल्प आप हटा सकते हो। देखो माइनस मार्किंग है, रिस्क तभी लेना जब दो विकल्पों को आप हटा दो, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। माइनस एक, एक प्रश्न दो नंबर का है तो मतलब जीरो पॉइंट छाछठ जो अंक है वो आपके एक प्रश्न गलत करने पर कट जाएंगे साथियों। तो बहुत ही सावधानी वाली चीज़ है। मान लीजिए कि आपको 150 प्रश्न 300 नंबर के हैं और आपने 110 प्रश्न तो सही कर दिए, अब 40 प्रश्न है उसमें से आप 40 भी अटेंड कर लेते हो और उसमें से मान लो 5 ही सही निकले और 35 गलत कर दिए, तो ये जो 35 प्रश्न है आपके लगभग यूँ मान लीजिए पैंतीस प्रश्न दस बारह या छत्तीस, तो बारह मतलब बारह प्रश्न कम कर देंगे तो आपका स्कोर 110 से कहाँ पर आ जाएगा साथियों, आपका स्कोर 110 से 98 पे आ जाएगा। मतलब इतना ज़्यादा फर्क होने वाला है। देखो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि अभी से इस चीज़ की अच्छे से प्रैक्टिस करो। अनुसंधान विधि का प्रयोग प्राथमिक स्तर पर नहीं होता है बल्कि उच्च स्तर पर होता है, क्योंकि जो खोज होती है, अनुसंधान मतलब खोज विधि, तो खोज छोटे बच्चे नहीं कर पाएंगे, उतने समर्थ नहीं हो पाते हैं। इसीलिए दूसरा विकल्प आपके अठारहवें प्रश्न का सही आंसर है। उन्नीसवां प्रश्न देख लेते हैं आपके प्रश्न नंबर उन्नीस से। मूल्यांकन प्रक्रिया का तत्व है उद्देश्य, सीखने के अनुभव, मूल्यांकन और सभी। तो भाई मूल्यांकन प्रक्रिया के जो तत्व होते हैं इसमें हम उद्देश्यों को भी सम्मिलित करते हैं, सीखने के अनुभवों को सम्मिलित करते हैं, मूल्यांकन को भी सम्मिलित करते हैं। तो मतलब इनमें से सभी वाला जो फोर्थ विकल्प है आपके उन्नीसवें प्रश्न का सही आंसर है साथियों। अंतिम और बीसवां प्रश्न देखेंगे। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जाना कितने प्रश्न आप टोटल सही करते हो, ठीक है। और एक बटा तीन माइनस मार्किंग करके ही कमेंट करना साथियों, और ईमानदारी से कमेंट करना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट जरूर करिएगा। चलिए अंतिम और बीसवां प्रश्न देख लेते हैं आपके प्रश्न नंबर बीस। प्राप्य उद्देश्यों से अभिप्राय है शिक्षण कौशलों में परिवर्तन, शिक्षण विधियों में परिवर्तन, शिक्षण में परिवर्तन या व्यवहारगत परिवर्तन। देखो जो प्राप्य उद्देश्य होते हैं इसका सही अर्थ किससे लिया जाता है? शिक्षण में परिवर्तन करना ही प्राप्य उद्देश्य है क्या? तो गलत आंसर है। शिक्षण विधियों में परिवर्तन भी नहीं, शिक्षण कौशलों में परिवर्तन नहीं, बल्कि व्यवहार व्यवहार में, बालक के व्यवहार में जो परिवर्तन होता है वही प्राप्त उद्देश्यों का सही अर्थ है साथियों। तो प्राप्त उद्देश्यों से सही अभिप्राय है व्यवहारगत परिवर्तन। फोर्थ विकल्प आपके प्रश्न नंबर बीस का सही आंसर होगा। कंप्लीट होता है आपके ये शिक्षण विधियों का पेपर नंबर पाँच। रेगुलर अगर आप सभी चीज़ें अटेंड करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना, हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में आ जाएगा साथियों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का।